AirTag use कर रहे हो एंड कुछ प्रॉब्लम आ रही है इस पर्टिकुलर डिवाइस में, एक सिंपल प्रोसेस आपको फॉलो करना है। ये प्रोसेस फॉलो करके 90% जो आपके AirTag के प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो सकते हैं। तो वीडियो छोटा है लेकिन काम बड़े करेगा आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं नाम अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन आपको सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। अब वेदर आपके AirTag में कोई आपको दिक्कत आ रही है या फिर आपके AirTag को आपको किसी और को बेचना है, तो इन दोनों सिचुएशंस में सबसे पहले आपको इस पर्टिकुलर AirTag को रीसेट करना पड़ेगा। ऑफकोर्स बेचने से पहले आपका AirTag आपको apple id से रिमूव करना पड़ेगा, लेकिन रीसेट का जो प्रोसेस है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। आइए बता दो कैसे इसको रीसेट करना है सो that इसका प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सको। तो रीसेट करने के लिए सबसे पहले इसका जो स्टेनलेस स्टील वाला पार्ट है उसको आपको हल्का सा प्रेस करना है एंड इसको आपको रोटेट करना है एंटी क्लॉकवाइज। उसके बाद इसके कवर को निकाल के अंदर जो बैटरी है वो आपको निकालनी है। अब बैटरी निकालने के बाद अगेन वापस आपको डालनी है एंड जैसे वापस डालोगे आपको हल्का से एक साउंड सुनाई देगा। इसका मतलब ये कि ये बैटरी अब कनेक्टेड है। एक बार ये साउंड खत्म हो जाता है उसके बाद आपको ये प्रोसेस अगेन रिपीट करनी है। That is battery को आपको बाहर निकालना है, वापस अंदर डालना है, एक साउंड के लिए वेट करना है। अब ये प्रोसेस आपको एक बार नहीं करना है बल्कि टोटल फाइव टाइम्स करना है। That is एक बार आपने किया, अगेन सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है, बैटरी निकालनी है, वापस अंदर डालनी है, वेट करना है उस साउंड को कंप्लीट होने के लिए। एक बार साउंड कंप्लीट हो जाता है, अगेन सेम प्रोसेस आपको वापस शुरू करना है। तो जैसे आप ये पांच बार करोगे, जो फिफ्थ टाइम सेम साउंड आएगा वो थोड़ा सा अलग साउंड होगा, जिसका मतलब ये कि अब आपका जो AirTag है वो रीसेट हो चुका है एंड रेडी टू पेयर हो चुका है। एंड that's it. इसका कवर आपको वापस अब लगा देना है, जो अब आप क्लॉकवाइज इसको टर्न करोगे। तो that's it, आपका जो AirTag है वो रीसेट हो चुका है। जैसे कि मैंने बोला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन बहुत ही आसान भी है। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।